जो भी मेरे चैनल से भाई स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं ना, उन्हें पता होगा इस चैनल का जो टर्निंग पॉइंट आया था वो एलगाटो वाले ट्यूटोरियल्स बनाने से आया था। जब मैंने एलगाटो HD60S लिया था और उससे मैंने लाइव स्ट्रीम करी है इस चैनल पे, प्ले स्टेशन के थ्रू, अपने फोन के थ्रू। एंड आज भाई का देखो भाई एलगाटो की तरफ से पूरी की पूरी किट आई है भाई। वो पहले एलगाटो ईएमआई पे लिया था मैंने, और ये एलगाटो के नियो प्रोडक्ट्स हैं और इनसे हम पूरा अल्टीमेट एकदम स्ट्रीमिंग वाला सेटअप बनाएंगे। इनका माइक है, इनकी की लाइट है, कैप्चर कार्ड है, स्ट्रीम डेक है, फेस कैम है, और मतलब फुल प्रीमियम मामला हो जाएगा। और वैसे भी आजकल तो लाइव स्ट्रीम चल रही है। venom gaming जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, पहले चैनल एक हुआ करता था जिसमें टेक और गेमिंग साथ में चलता था, लेकिन अब अलग अलग है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है गेमिंग चैनल का, वहां जाओ, वहां पे मेरा दूसरा वर्जन आपको मिलेगा <laughs> और पूरा हो जाएगा। तो एक एक करके डब्बा खोलते हैं और देखते हैं क्या क्या एक्साइटिंग मामला है। सबसे पहले खोल लेते हैं भाई की लाइट नियो, और बढ़िया एकदम इको फ्रेंडली पैकेजिंग कर रखी है इन्होंने। कह रहे भैया ग्रेटनेस स्टार्ट्स now, ऐसा कौन सा बड़ा काम कर देंगे हम इसको खोलने से। सबसे पहले भाई यहाँ पे हमारी लाइट निकल गई, कागज पुस्तक निकल गई, उसके नीचे क्लिप हमारे को मिल जाएगा जो हमारे मॉनिटर वगैरह के ऊपर लग जाता है। एंड यहाँ पे एक और कुछ और हिसाब किताब है, केबल वेबल मिल जाएंगे चलाने के लिए। वाह बहुत सारा कुछ है भाई। और एक पर्ची यहाँ पे और मिल जाएगी, इसके अंदर सारी सेफ्टी इन्फॉर्मेशन है। अगली एक्साइटिंग आइटम है स्ट्रीम डेक नियो। भाई ये बहुत बढ़िया चीज है, मेरा सपना था इसको लेना, वो पूरा हो गया है। <laughs> मतलब इससे क्या होता है ना भाई, ये पूरी यहाँ पे स्क्रीन स्क्रीन लगी होती है और इसको हम ऑन the go चला सकते हैं कुछ एक्शंस वगैरह पीसी के ऊपर, और कुछ ऐसा सीन हमारे को मिलेगा। सारे मतलब ना टाइप सी वाला मामला है, एकदम लेटेस्ट अपग्रेडेड। अब टाइप है थोड़ा सा ऑब्सोलीट सा हो गया ना। फिर आ जाएगा वेव नियो, जो इनका माइक्रोफोन है। ओहो अरे वाह भाई, प्रोडक्ट के अंदर प्रीमियमनेस तो पूरी डाल रखी है इन्होंने। और जो पैकेजिंग है ना पूरी की पूरी ये इको फ्रेंडली कह सकते हो आप, कोई भी पन्नी वन्नी का यूज नहीं हो रखा, सब कुछ यहाँ पे जो है ना हमारा कागज ही यूज हो रखा है। और यहाँ पे दो स्क्रू मिल जाएंगे, एक एक्स्ट्रा कुछ यहाँ पे नेक, ओ ये मेटल की है भाई, ये डब्बा है, ये क्या है, ये पजल। <laughs> ओह यहाँ पे type A to type C वाली केबल, कागज पुस्तक जो सबके अंदर है, और एक इसका यहाँ पे, ओए क्या भारी, बड़ा जबरदस्त भारी सा बेस है भाई इसका मेटल का, ये देखो क्या है ये। और फिर आ जाएगा भाई हमारा webcam, face cam neo. ये सबसे पहले तो हमारा यहाँ पे वेबकैम निकल गया, फिर ये मॉनिटर वाला क्लिप निकल गया, और भी कुछ है क्या? बस कुछ नहीं, पुस्तक वुस्तक है इसके अलावा तो। और भाई माइक्रोफोन के अंदर स्लाइडर भी दे रखा है इन्होंने, और लग बढ़िया रहा है ये, तो लगाना भी ऐसा कोई मुश्किल है नहीं। इसको यहाँ पे ना ये लगाना है ऐसे करके। और फिर आता है स्टार ऑफ the show भाई, गेम कैप्चर नियो। ये जो है हमारा कैप्चर कार्ड है, और ये भाई 4K 60 HDR pass through तक को सपोर्ट करता है। एंड वैसे आप जो स्ट्रीम कर पाओगे वो 1080p 60 वाली कर पाओगे। अरे वाह भाई बढ़िया लग रहा है प्रोडक्ट तो। कनेक्शन के लिए केबल, उसके अलावा कुछ नहीं, बस पुस्तक पुस्तक सी है। तो एक काम करते हैं, इतना तामझाम हमने डब्बों से खोल लिया है, एक पूरा स्ट्रीमिंग का सेटअप बनाते हैं प्रॉपर एकदम अपना लैपटॉप वैपटॉप लगा के, और फिर देखते हैं सारे प्रोडक्ट कैसे काम करते हैं।
सो, यहाँ पे फाइनली पूरा सेटअप हमने कर लिया है। स्ट्रीम डेक हमने यहाँ पे लगा लिया, क्या बढ़िया लग रहा है। ये माइक्रोफोन है हमारे सामने, ऊपर की लाइट हमारी लग चुकी है जो चेहरे पे बढ़िया चकाचौंध मामला कर देगी। और सामने हमने लगा लिया वेबकैम। वैसे वेबकैम के साथ ना हमारे को ये वाला क्लिप भी मिल रहा था बॉक्स में से, लेकिन हमारा ना थर्टी टू इंचेस का मॉनिटर है तो बहुत ज्यादा टॉप एंगल हो रहा था, मेरे को थोड़ा ना फ्रंट फेसिंग चाहिए था तो हमने लगा लिया। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे दो लैपटॉप है मेरे, या डुअल पीसी सेटअप आप कह सकते हो। इस वाले सिस्टम पे हम गेमिंग करेंगे, इस वाले सिस्टम पे हमारा स्ट्रीम लैब्स ओबीएस चलेगा। और कैप्चर कार्ड के थ्रू यहाँ पे सारी की सारी स्क्रीन हमारे स्ट्रीम लैब्स के सॉफ्टवेयर तक आ रही है। डुअल पीसी सेटअप करने का एक्चुअल सीन ये होता है कि हमारा सारा लोड एक ही सिस्टम पे ना जाए, हमारे गेम के एफपीएस ड्रॉप ना हो और हमारे दूसरा सिस्टम हमारा ओबीएस को हैंडल करता रहे और हमारी स्मूथ लाइव स्ट्रीम चले। थोड़ा रजवाड़ों वाला मामला है। और भाई इन सब प्रोडक्ट्स की अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं ना, यहाँ पे सारे के सारे प्रोडक्ट्स हमारे को तगड़ी बिल्ड के साथ मिलते हैं। जैसे आप माइक्रोफोन ही ले लो, नीचे का बेस वाला स्टैंड इसका मेटल का है, ऊपर से जो ये वाला पोर्शन हमारे को मिलता है वो भी मेटल का ही है। माइक्रोफोन यहाँ पे कितना प्यारा लग रहा है, ऊपर हमारे को विंड मफ मिल जाता है। और सामने जो लाइट देख रहे हो ना आप, ये टच सेंसर है इसका, यहाँ पे टैप करते रेड हो जाता है यानी कि म्यूट, और व्हाइट हो जाता है तो यानी कि अनम्यूट। एंड बहुत ही स्टर्डी और बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है। और यहाँ पे माइक्रोफोन पे ना हमारे को मॉनिटरिंग का जैक भी मिल जाता है। इसके अंदर आप अपना हेडफोन जैक लगा के अपनी ऑडियो मॉनिटर करना चाहो तो वो भी कर पाओगे। और यूएसबी सी प्लेटफॉर्म के साथ आता है तो आपको पीसी पे चलाना हो तो चली जाएगा, या फिर स्मार्टफोन पे चलाना हो, या फिर गेमिंग कंसोल पे चलाना हो, जिस भी प्लेटफॉर्म पे यूएसबी माइक का सपोर्ट होगा वहां पे आप इसको चला पाओगे। बाकी यूज केसेस में स्ट्रीमिंग, गेमिंग, मीटिंग, जो भी आपको करना हो वो आपकी मर्जी। और इस माइक का ना एलगाटो वेवलिंक करके सॉफ्टवेयर मिलता है, जिसके अंदर आप देख सकते हो हमारा माइक कनेक्टेड है, और दूसरा आप कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे भी हो जाएगा। मॉनिटरिंग आप कर सकते हो, स्ट्रीमिंग के अंदर मिक्सिंग मिक्सिंग करनी है, वो सारे फीचर हमारे को मिलते हैं। और यहाँ पे हमारा वेबकैम, वेबकैम के ऊपर हमारे को एक स्लाइडर मिल जाता है जो फिजिकल शटर है, और सामने एलईडी लाइट मिल जाती है जिससे आपको पता रहेगा कि आपका वेबकैम ऑन है या ऑफ है। और पीछे की तरफ हमारे को अटैच्ड केबल मिलती है इसके साथ। केबल भाई यहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स के साथ हमारे को भाई ब्रेडेड वाली मिलती है, अच्छी क्वालिटी केबल यूज कर रखी है। और ये जो हमारा वेबकैम है जिसका मॉडल है फेस कैम नियो, ये हमारा 1080p 60 FPS पे रिकॉर्ड करता है। एंड इसकी जो फोकल लेंथ है वो हमारे को 26 mm मिलता है, तो अच्छा खासा वाइड एरिया मिल जाता है। इतनी क्या बात कर रहा हूँ, आपको वेबकैम की क्वालिटी दिखाता हूँ। और ये कुछ ऐसी वेबकैम की क्वालिटी हमारे को मिलेगी। और पता है जो माइक चल रहा है ना वो हमारा यही वाला माइक्रोफोन चल रहा है, तो माइक की क्वालिटी का अंदाजा भी हो गया, वेबकैम की क्वालिटी का अंदाजा भी हो गया। एंड फुल एकदम 60 एफपीएस वाला हिसाब किताब यहाँ पे हमारे को मिलता है। एंड फोकल लेंथ भाई मेरे को बहुत सही लगी। मेरे से वेबकैम बस इतनी सी दूर है जितना मेरा हाथ दूर है, उस मामले में जितना ये एरिया वाइडली कवर कर रहा है वो बहुत सही चीज है। और अभी जो मैंने वेबकैम रिकॉर्ड करा ना वो अच्छे खासे वेल लिट एनवायरनमेंट में रिकॉर्ड करा है। अभी एक काम करते हैं, सारी लाइटें बंद करते हैं। और भाई हमने सारी लाइटें कर दी है बंद। एंड अभी आप जो देख रहे हो ना एक्चुअल जितना अंधेरा रूम में बिल्कुल उतना ही हमने आईएसओ सेट करा अपने कैमरा का। और यहां देखो आप इसके फेस कैम की क्वालिटी बिल्कुल डार्क एनवायरनमेंट में। ये सामने हमारा प्राइमरी कैमरा है और ये हमारा फेस कैम है। और अभी मैंने इसकी लाइट नहीं जलाई, ऊपर वाली की लाइट, और ये की लाइट जला दी है हमने। एंड की लाइट ऑन करने के बाद एकदम बढ़िया क्वालिटी मिल रही है। लेकिन अगर रियल में आप देखोगे तो की लाइट की लाइट इतनी कुछ ज्यादा नहीं है, वो इसके कैमरा के साथ ज्यादा अच्छे से काम करती है। ये बहुत बढ़िया एकदम आईएसओ बूस्ट कर देता है और क्वालिटी कैसे निकाल के दे रहा है वो आप मेरे को कमेंट करके बताओ। भाई मामला सेट है, पूरा अंधेरे के रूम में एक लाइट लगाओ आपका काम हो जाएगा। <laughs> और इस पर अगर क्रोमा की आपको लगानी हो स्ट्रीमिंग करते हुए, और भाई यहाँ पे हमने क्रोमा की लगा ली है, थोड़ी बहुत जो शेडो क्रिएट हो रही है ना वो आप देख सकते हो पीछे ग्रीन स्क्रीन पर नजर आ रही है मेरी, क्योंकि लाइट सिर्फ एक ही सोर्स से आ रही है, उसके बावजूद भी काफी सही है, मेंटेन कर पा रहा है। लेकिन अगर मैं नॉर्मल लाइटिंग भी ऑन कर देता हूं तो कुछ ऐसा रिजल्ट हमारे को मिलेगा, क्योंकि हमारी जो ग्रीन स्क्रीन है वो बिल्कुल लिटअप हो चुकी है, सामने लाइटिंग हमने कर दी है। तो अगर आप दो की लाइट लगाओगे ना ये एलगाटो वाली, तो आप अच्छी क्रोमा की बना सकते हो उससे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी पॉकेट कितना अलाउ करती है। <laughs> और इस कैमरा के साथ हमारे को कैमरा हब एप्लीकेशन का सपोर्ट मिलता है, जिसके अंदर आप कंट्रास्ट, सैचुरेशन, ब्राइटनेस, शार्पनेस अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हो। अभी पीछे वो लैंप है ना वो फ्लिकर कर रहा है, उसका और इसका रिफ्रेश रेट मैच नहीं कर रहा आपस में। एंड एक्सपोजर के ऑप्शंस मिलते हैं, व्हाइट बैलेंस है, प्रोसेसिंग है और एंटी फ्लिकर के भी यहाँ पे ऑप्शन है। जैसे हम फिफ्टी सिक्सटी पे सेट करते हैं ना तो थोड़ा बहुत फ्लिकर पे इंपैक्ट पड़ता है। एंड फील्ड ऑफ व्यू तक आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो कि मैक्सिमम आपको कितना फील्ड ऑफ व्यू चाहिए अगर आपके स्टूडियो में जिस हिसाब से भी स्पेस वगैरह है। एंड यहाँ से हमारे को अगर फोटोज वगैरह खींचनी हो, कुछ इफेक्ट्स वगैरह आपको लगाने हो, जैसे कि हमारे को एआई वाले बैकग्राउंड मिलते हैं, लेकिन ये आरटीएक्स 2000 सीरीज है उससे ऊपर वाले ग्राफिक कार्ड में चलते हैं, इसके अंदर 1660 है तो इसलिए इसके अंदर शो नहीं कर रहा। और एआर वाले इफेक्ट्स भी मिलते हैं, वो भी जीपीयू से ही चलते हैं। और भाई जब यहाँ पे लाइट की बात चली रही है, यहाँ पे लाइट के साथ हमारे को नॉब मिल जाएगी जिससे आप इंटेंसिटी कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे एक पावर ऑन ऑफ बटन मिल जाता है लाइट ऑन ऑफ करने के लिए। और उसके अलावा दो बटन यहाँ पे हमारे को मिलते हैं, जिससे पहले वाले बटन से व्हाइट हो जाती है एंड दूसरे बटन से वार्म हो जाती है। यहाँ पे आप ऑन the go change कर सकते हो अपनी टोन। और लाइट की जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी भाई अच्छी खासी सॉलिड है। पीछे हमारे को डिटैचेबल ब्रेडेड वाली टाइप सी केबल मिलती है इसके साथ, type C to type A वाली। और ये जो की लाइट की लाइट आप देख रहे हो ना, ये 4.5 वॉट पे चल रही है, यूएसबी टाइप ए के थ्रू मैं चला रहा हूँ, तो यहाँ पे 400 ल्यूमेंस तक की ये ब्राइट हो सकती है। अगर आप टाइप सी के थ्रू चलाओगे तो 700 ल्यूमेंस तक चली जाती है, क्योंकि टाइप सी के थ्रू 7.5 वॉट का आउटपुट मिल जाता है इसको। और अगर आप अडेप्टर के थ्रू चलाओगे तो 1000 ल्यूमेंस तक ये चली जाती है, 12.5 वॉट तक पावर ये कंज्यूम करती है। तो मैं कहूंगा अडेप्टर के थ्रू चलाना अगर आपको ज्यादा ब्राइट लाइट चाहिए अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से। और जो कलर टेम्परेचर है इसके अंदर 2900 से लेके 7000 केल्विन तक मिलता है, जो अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर पाओगे कैसी वार्मथ और कैसी कूल लाइट आपको चाहिए। और इस लाइट के साथ कंट्रोल सेंटर ऐप मिलती है, जिसके थ्रू हम इसकी कलर टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, इसकी ब्राइटनेस हम चेंज कर सकते हैं। जैसे बता था ना यूएसबी टाइप ए के थ्रू चल रही है तो कम दिखा रहा है, ये यहां तक जाएगा अगर आप इसको टाइप सी के थ्रू चलाओगे। और हाँ, ये वाईफाई के थ्रू भी हमारे सिस्टम से कनेक्ट हो जाता है, जिसके थ्रू आप यहाँ से एडजस्ट कर पाओगे। अगर आपने इसको अडाप्टर के थ्रू कनेक्ट कर रखा है, फिर वो सिस्टम से कनेक्टेड नहीं है ना, तो कंट्रोल सेंटर उसको डिटेक्ट कैसे करेगा, वाईफाई के थ्रू करेगा। और भाई फिर आ जाता है हमारा स्ट्रीम डेक। अगर आप स्ट्रीमिंग करते हो या प्रोडक्टिव टास्क भी क्यों ना करते हो, ये डिवाइस ऑन द गो बहुत काम आती है। आप यहाँ पे इसके ऊपर डिफरेंट एप्लीकेशंस असाइन कर सकते हो, डिफरेंट एक्शंस असाइन कर सकते हो। एंड इसके अंदर आप जो आठ बटन देख रहे हो ना, ये बटन के अंदर अपनी लाइट्स हैं। इसके अंदर जैसा आप एक्शन असाइन करोगे, जैसे आप चीज असाइन करते हो ना, वैसे ही इसकी डिस्प्ले का आइकन चेंज हो जाता है और वो बहुत बढ़िया लगता है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे स्टार्टिंग में भी हमने ऑन किया है, तो एप्स में आप देख सकते हो, यहाँ पे ब्राउजर वगैरह हो गए, पेंट हो गया, कैलकुलेटर हो गया। और जैसे हम यहाँ पे प्रेस करेंगे हमारे सिस्टम पे तुरंत एप्लीकेशन खुल जाती है। जैसे क्रोम में यहाँ पे मैंने प्रेस किया तो हमारा क्रोम खुल गया।
कैलकुलेटर प्रेस किया तुम्हारा कैलकुलेटर खुल गया। और नीचे भी हमारे को छोटी सी स्क्रीन मिल जाती है जिसके अंदर हमारा टाइम डेट वगैरह आ रहा है, जो आपके टेबल पे अगर आप रखा होगा बढ़िया लगेगा। एंड यहाँ पे जो साइड वाले बटन हैं ये हमारे सेंसर्स हैं जिसके अंदर हम डिफरेंट प्रोफाइल्स इसके अंदर सेट कर सकते हैं। मल्टीपल प्रोफाइल्स को आपको शिफ्ट करना हो तो वहां पे कर पाओगे। जैसे अभी दो सेट है, तीसरी हमारी ब्लैंक है, तो उस तरीके से प्रोफाइल चेंज हो रही है। बाकी लिंक्स यहाँ पे आ जाते हैं, यूट्यूब वगैरह खोलना हो, ये सारे प्रीसेट्स हैं इमोजीज वगैरह के। और ये सारी चीजें हम कर सकते हैं कस्टमाइज। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे एप्लीकेशन है, लिंक्स है, और इधर सारे के सारे फीचर्स हमारे आ रहे हैं। जैसे कि थर्ड वाला मैं आपको बता रहा था ब्लैंक है हमारा, इसमें क्रिएट फोल्डर हम डाल देते हैं, उसके अलावा स्विच प्रोफाइल हम डाल देते हैं, उसके अलावा टाइमर हम डाल देते हैं। एंड जैसे जैसे हम इसके अंदर ऐड करते जा रहे हैं आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी स्क्रीन यहाँ पे चेंज हो रही है, डिफरेंट डिफरेंट आइकन बन के आ गए हैं। और यहाँ पे जैसे टाइमर दबाया तो टाइमर इसी की स्क्रीन में चालू हो गया। तो जैसा आपका टास्क हो, स्ट्रीमिंग में तो बहुत काम आते हैं, ओबीएस के फंक्शंस असाइन करने हो, स्ट्रीमिंग के सॉफ्टवेयर हो गया, गो लाइव वाला बटन हो गया आपका, आपको सीन्स चेंज करने हैं चलती लाइव स्ट्रीम में, बस बटन दबाओ यहीं से कर लो, माइक म्यूट अनम्यूट जो आपका मन करे। उसके बाद आता भाई हमारा राजा गेम कैप्चर नियो, यानी कि हमारा जो कैप्चर कार्ड है 1080p 60 FPS का प्रॉपर आउटपुट ये देता है, यानी कि आप 1080p 60 FPS का मेन आउटपुट अपनी स्ट्रीम तक भेज पाओगे, लेकिन 4K 60 FPS का ये पास थ्रू देता है। पास थ्रू का मतलब क्या है, अगर आपके मेन सिस्टम और सेकेंडरी सिस्टम के बीच में कैप्चर कार्ड और जिस मॉनिटर पे आप आउटपुट ले रहे हो वो मॉनिटर आपका 4K output को सपोर्ट करता है, तो एक्चुअली आप 4K 60 तक आप आउटपुट अपनी आंखों से देख पाओगे, बट वो रिकॉर्ड 1080p 60 FPS पे ही हो रहा होगा। जैसे कि Elgato HD60S पुराना मॉडल था, वो 1080p 60 पास थ्रू था, 1080p 60 रिकॉर्डर स्ट्रीम था। तो जैसे मैं कैप्चर कार्ड लगाता था ना, तो मेरी मेन स्क्रीन जो मेरा 4K monitor होता था या 1440p monitor होता था, उसको मुझे 1080p पे ही देखना पड़ता था, तो क्वालिटी लूज हो जाती थी मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के लिए। तो इस कैप्चर कार्ड के साथ आपका पर्सनल एक्सपीरियंस खराब नहीं होगा जब भी आप गेम रिकॉर्ड कर रहे होगे या गेम स्ट्रीम कर रहे होंगे। और भाई जिसको कैप्चर कार्ड के बारे में थोड़ा सा भी आइडिया नहीं है, ये कैप्चर डिवाइस है जैसे इसका नाम है, ये हमारा स्ट्रीमिंग और रिकॉर्डिंग में काम आता है। अगर आपके एक सिस्टम पे आप कोई गेम खेल रहे हो और उसी सिस्टम पे अगर आप चाहोगे उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लो या ओबीएस के थ्रू रिकॉर्ड कर लो, तो क्या होता है ना, जीपीयू पे लोड आता है, तो एफपीएस ड्रॉप हमारे को मिलता है। तो वो एफपीएस ड्रॉप ना लेके हम क्या करते हैं, अब एक सेकेंडरी सिस्टम को एक स्ट्रीमिंग पीसी बना देते हैं और कैप्चर कार्ड के थ्रू हमारा प्राइमरी सिस्टम उसके थ्रू कनेक्ट हो जाता है, तो हमारी स्ट्रीमिंग वो सिस्टम हैंडल करता है। इधर हम गेम खेल रहे होते हैं और जो हम गेम मेन सिस्टम पे खेल रहे हैं वो इमेज हमारे दूसरे सिस्टम के स्ट्रीम लैब्स पे रिकॉर्ड हो रही होती है या वहां पे स्ट्रीम हो रही होती है ओबीएस के अंदर, और वो आपकी ऑडियंस देखते हैं या फिर आप वो फाइल रिकॉर्ड करते हो, जिससे प्राइमरी सिस्टम पे कोई भी जीपीयू सीपीयू पे लोड नहीं आता और आपका एक्सपीरियंस खराब नहीं होता पर्सनली। या आप गेम प्ले वीडियोस रिकॉर्ड करते हो और आपको लोगों को एफपीएस दिखाने हैं या जो भी है, मतलब आपका वहां पे कैप्चर कार्ड बहुत जरूरी है अगर डुअल पीसी स्ट्रीमिंग सेटअप आप बनाने वाले हो। एंड अब भाई जरा Pricing की बात कर लेते हैं। यहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स प्रीमियम है तो प्रीमियम Pricing के साथ आते हैं। जो हमारा माइक्रोफोन है वेव नियो वो 8600 रुपीज का चल रहा है आज की रेट में। Then हमारा जो स्ट्रीम डेक नियो है वो 9000 के आसपास आपको मिल जाएगा। और जो फेस कैम नियो है वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ, हंड्रेड डॉलर्स का शो कर रहा है दूसरी वेबसाइट्स पे, तो बाद में अगर आता है तो आपको 9000 के आसपास मिलेगा वो। Then की लाइट नियो ये भी अभी अवेलेबल नहीं है इंडिया के अंदर, लेकिन इसकी Pricing हमारी 8500 से लेके 9000 के आसपास हो सकती है। Then lastly हमारा कैप्चर कार्ड जो आपको ऑफिशियल इंडिया में मिल जाएगा 10000 के आसपास की Pricing है इनकी। और ये जो प्राइसेस है ये आपको ज्यादा लग रहे होंगे, बट ये एलगाटो की बजट सीरीज है। जितने प्रोडक्ट्स मैंने आपको दिखाए Neo Series के है ना, ये सबसे कम प्राइस है अगर आप दूसरे एलगाटो के प्रोडक्ट्स देखोगे तो। <laughs> एंड भाई अगर Conclusion की बात करते हैं तो ये सारा सामान अगर आप आज की डेट में स्ट्रीमिंग शुरू कर रहे हो ना और आप सोचोगे भाई पहले दिन में मैं इतना महंगा सामान ले लूं, तो भाई मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। थोड़ा ग्रो कर जाओ, पैसे जोड़ लो, फिर ऐसी चीजों में पैसे इन्वेस्ट करना। इन सब चीजों से क्वालिटी एनहांस होती है आपकी, आपका थोड़ा एक्सपीरियंस प्रीमियम हो जाता है, आपको ज्यादा चीजों में इधर उधर दिमाग नहीं लगाना पड़ता। जैसे स्ट्रीम डेक में बटन दबा रहे कुछ चेंज हो जा रहा, Webcam की क्वालिटी बढ़िया है, माइक की क्वालिटी अच्छी है, लाइट आप लगा लेते हो, कैप्चर कार्ड आप यूज कर लेते हो। लेकिन अगर ये सामान हटा भी देना सब, इनके ऑल्टरनेटिव सस्ते प्राइस में मार्केट में होते हैं, उन सबसे भी आप काम चला सकते हो। जब आप बढ़िया स्टेबल अच्छे लेवल पर पहुंच जाओ तब ऐसा सामान आप अपने सेटअप के लिए बाय करो, एंड डेफिनेटली आप पैसे खर्चोगे तो आपको प्रीमियम एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड भाई एलगाटो का तो नाम है स्ट्रीमिंग एक्सेसरीज के अंदर। और हाँ, इन सारे इक्विपमेंट्स को यूज करके मैंने अपने venom gaming चैनल पे लाइव करी है। ब्लैक मिथ वुकोंग गेम हम खेल रहे थे ना, तो जो हैशटैग थ्री वाली लाइव स्ट्रीम है वो इन्हीं सब आइटम से करी थी, तो आप एक बार वो वाली लाइव स्ट्रीम देख लेना, आपको माइक की क्वालिटी, कैमरा की क्वालिटी और जो कैप्चर कार्ड के थ्रू गेमिंग वेमिंग हम कर रहे थे, सारा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तो आपको कैसी लगी सारी एक्सेसरीज? आप अगर एक प्रोफेशनल स्ट्रीमर और सोच रहे थे ऐसा कुछ हम ले लें और आपको कुछ हेल्प करा इस वीडियो ने, तो बताना मेरे को कमेंट करके। एंड सारे लिंक्स दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, कुछ चेकआउट करना वहां चेकआउट कर लेना। और बाकी ऐसा कंटेंट पसंद आता तो भैया सब्सक्राइब मारो, और ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।